Vrinda online study classes में एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि जो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों, कल टीजीटी में धांधली को लेकर जो सुनवाई थी वह पूरी हो गई और शाम तक आर्डर भी अपलोड हो गया, जिसमें चयन बोर्ड के वकील का कहना था कि कोई धांधली नहीं हुई है, लेकिन अभ्यर्थियों के पास भारी मात्रा में साक्ष्य मौजूद थे। साक्ष्यों के आधार पर कोर्ट ने कुछ बिंदुओं को नोट करते हुए कहा कि अगर धांधली नहीं हुई तो अंबेडकर नगर के डीएम ने पुनः परीक्षा कराने की बात क्यों की शासन स्तर पर, और वहाँ के अंबेडकर नगर के डीआईएस को क्यों निलंबित किया गया। कोर्ट ने दो हफ्ते का समय दिया है चयन बोर्ड को अपना जवाब दाखिल करने के लिए कि इन दो हफ्तों में क्या वह अंबेडकर नगर की परीक्षा को पुनः करा सकता है। तो इसका जवाब वह चौदह सितंबर को नई तारीख लगी है, अब उसी में चयन बोर्ड अपना जवाब दाखिल करेगा। इस तरह पंद्रह दिन बाद आयोग के सचिव को कोर्ट में उपस्थित होने को कहा गया है। अभी साफ तौर पर कोर्ट ने यह नहीं कहा है कि एग्जाम होगा या नहीं, लेकिन अंबेडकर नगर की परीक्षा के पुनः पूरी संभावना है कि दोबारा कराई जाएगी। अब यह स्थिति चौदह सितंबर को अगली सुनवाई में ही साफ होगी कि आगे की इसकी क्या प्रक्रिया होगी। अगला न्यूज़ टीजीटी 2016 के सामाजिक विज्ञान और कला अभ्यर्थियों का है कि कॉलेज आवंटन के लिए चयनितों का आज से सत्याग्रह शुरू हो गया है। आइए देखिए, चयन बोर्ड पर आज से धरना देंगे चयनित अभ्यर्थी। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड कार्यालय पर बुधवार से टीजीटी 16 सामाजिक विज्ञान और कला विषय के चयनित अभ्यर्थी कॉलेज आवंटन की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन करेंगे। अभ्यर्थियों का कहना है कि जब कॉलेज आवंटित नहीं होता होता है वह धरना, जब तक कॉलेज आवंटित नहीं होता है तब तक वह धरना प्रदर्शन समाप्त नहीं करेंगे। अभ्यर्थियों ने शीघ्र कॉलेज आवंटन के लिए किए जाने की मांग की है। तो इस तरह से चयन बोर्ड पर आज से पूरा धरना प्रदर्शन 2016 के टीजीटी अभ्यर्थी करेंगे। अगला न्यूज़ उनहत्तर हज़ार भर्ती से संबंधित है। चतुर्थ काउंसलिंग कराने की मांग को लेकर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में रिक्त पदों पर भर्ती के लिए चतुर्थ काउंसलिंग कराने की मांग को लेकर मंगलवार को दर्जनों अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा परिषद सचिव कार्यालय पर प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों की मांग है कि तीसरी काउंसलिंग के बाद भी लगभग एक हज़ार पद रिक्त हैं। ऐसे में बेरोजगारों के हित को ध्यान में रखते हुए चतुर्थ काउंसलिंग के जरिए रिक्त पदों को भरा जाए। इस दौरान अमित कुमार, खुशबू मिश्रा, प्रियंका मोदनवाल, रागिनी वर्मा और रविंद्र कुमार आदि मौजूद थे। तो इस तरह से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में चतुर्थ काउंसलिंग कराने की मांग कर रहे हैं अभ्यर्थी।
यूपी में पाँच नए आश्रम पद्धति के विद्यालय बनेंगे। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित समिति ने लिया है यह फैसला। मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी की अध्यक्षता में गठित समिति ने पाँच नए राजकीय आश्रम पद्धति विद्यालय की स्थापना की संस्तुति दे दी है। ये विद्यालय कन्नौज, गौतम बुद्ध नगर, शाहजहांपुर, सुल्तानपुर और तथा मिर्जापुर में बनेंगे। तय मानक के मुताबिक प्रत्येक आश्रम पद्धति विद्यालय पाँच एकड़ भूमि में होगा। मंगलवार को समिति के बैठक में यह फैसला लिया गया कि कन्नौज व गौतम बुद्ध नगर और शाहजहांपुर में कोई भी राजकीय आश्रम पद्धति विद्यालय संचालित नहीं है। सुल्तानपुर में दो बालक विद्यालय संचालित हैं, लेकिन कोई भी बालिका विद्यालय नहीं है। मिर्जापुर में दो बालक बालिका विद्यालय संचालित है, परंतु अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की बहुलता को ध्यान में रखते हुए एक और विद्यालय का प्रस्ताव रखा गया है। मुख्य सचिव ने कहा कि अनुसूचित बाहुल्य ऐसे जनपदों में जहां पर एक भी आश्रम पद्धति विद्यालय नहीं है, उनको प्राथमिकता पर लिया जाए तथा संबंधित जिलाधिकारियों से प्रस्ताव प्राप्त किया जाए। बैठक में बताया गया कि शामली, मुजफ्फरपुर, मई, मऊ, बागपत तथा हापुड़ के लिए प्रस्ताव मांगे गए हैं। वर्तमान में प्रदेश के जनपदों में पचहत्तर जनपदों में चौरानवे राजकीय आश्रम पद्धति विद्यालय संचालित हैं और बीस विद्यालय निर्माणाधीन हैं। इस तरह पाँच एकड़ भूमि पर होगा प्रत्येक आश्रम पद्धति विद्यालय का निर्माण और चौरानवे विद्यालय संचालित हैं और बीस का चल रहा है निर्माण का कार्य। अगला न्यूज़, आठ साल में साक्षात्कार की तारीख तक तय नहीं। प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य भर्ती 2003 2013 कब पूरी होगी किसी को पता नहीं है। आवेदन लेने के तकरीबन आठ साल बाद भी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड साक्षात्कार की तारीख घोषित नहीं कर सका। ये स्थिति तब है जब हाई कोर्ट ने मई 2021 तक साक्षात्कार प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए थे। चयन बोर्ड की सुस्त चाल से दुखी अभ्यर्थी डॉक्टर दिलीप अवस्थी और एक अन्य ने हाईकोर्ट में पिछले दिनों याचिका दायर की। 26 अगस्त को सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने चयन बोर्ड से जवाब तलब किया। मामले की सुनवाई अब 7 सितंबर को होनी है। अक्टूबर से पहले साक्षात्कार के आसार नहीं है। प्रधानाचार्य भर्ती 2013 के साक्षात्कार अक्टूबर से पहले होने के आसार नहीं है। वर्तमान में चयन बोर्ड TGT PGT 2021 के पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पदों पर भर्ती में लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने अक्टूबर तक के भर्ती के आदेश दिए हैं और 9 नवंबर को अगली सुनवाई है। सत्रह व अठारह अगस्त को हुई प्रवक्ता भर्ती की परीक्षा का साक्षात्कार होना बाकी है। अभी उनकी संशोधित उत्तर माला भी जारी नहीं हो सकी है। पहले प्रवक्ता 2021 का साक्षात्कार होने की स्थिति में प्रधानाचार्य का इंटरव्यू नवंबर से ही शुरू होने के आसार हैं। साक्षात्कार में लगेगा पाँच माह का समय।
प्रधानाचार्य भर्ती 2013 के साक्षात्कार में पाँच महीने का समय लगेगा। चयन बोर्ड की ओर से फरवरी 2010 में हाईकोर्ट में दाखिल हलफनामे के अनुसार एक स्कूल के लिए सात अभ्यर्थियों के हिसाब से पाँच सौ निन्यानवे स्कूलों के लिए चार हज़ार एक सौ तिरानवे अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लेना होगा। एक दिन में पैंतीस अभ्यर्थियों का साक्षात्कार हो सकता है। इसमें 120 कार्य दिवस लगेगा। शनिवार, रविवार और दूसरे अवकाश जोड़ ले तो इंटरव्यू में तकरीबन पाँच महीने या मार्च तक पूरे हो सकते हैं। 2011 की भर्ती भी पूरी नहीं हुई है। चयन बोर्ड 2011 की प्रधानाचार्य भर्ती 10 साल की में पूरी नहीं कर सका। सात मंडलों की चयन प्रक्रिया फंसी है। मेरठ, मुरादाबाद, चित्रकूट, बस्ती, गोरखपुर, फैजाबाद मंडलों में साक्षात्कार के पूर्व 21 दिन का नोटिस पूरी न होने का विवाद कोर्ट में विचाराधीन है और कानपुर मंडल के साक्षात्कार की अनुमति हाई कोर्ट ने दे दी है, लेकिन वह भी नहीं हो पा रहा है। सैकड़ों शिक्षक इंटरव्यू देने से पहले ही रिटायर। प्रधानाचार्य भर्ती 2013 के लिए दस हज़ार से अधिक शिक्षकों ने आवेदन किया था। इतना लंबा समय बीतने के कारण सैकड़ों शिक्षक सेवानिवृत्त भी हो चुके हैं। दोस्तों, इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम खबरों को जानने के लिए।